एक बहतरीन मैच की शुरुवात, स्टेडियम्स जल उठी हैं फ्लाट लाइट्स में और क्रिकेट के लिए पर्फेक्ट कंडिशन्स हेट्स का कॉल कप्तान का और ये टेल्स टॉस जीत कर बैटिंग का निरनाए एक अच्छा फैसला इस पिछ पर दोनों सलामी बरले बास ग्राउंड पे आते हुए एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी होगी यहां इन दोनों को अपने टीम के लिए भूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्ले बास कि है एक तक की दिया है गेंगाम में और एक शांदार शपका बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट गूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्ले बास आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता बेदरीन शॉट बॉल गैप में और ये सिमारे का पार खराब गेंद बाजी का प्रदर्शन लाइन और लेंग्थ बिलकुल काबू में नहीं यहां बॉलर के अच्छी शॉट लेकिन कोई रन नहीं बैतरीन गेंद बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खिलना होगा बल्ले बास को अच्छी टाइमिंग लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ अंदर आती हुई गेंद अच्छी गेंद का इंतजार करना होगा यहां बल्ले बास को है आई यह देखते हैं पिछले च्छी खाल फो एड की दास्ता अच्छी बीचत को पीचैनल करनात्स के काउट भीच्छी गेंद नहीं Satya च्छी तेब्ला की दास्तां देस्तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छटका बहुत ही कीमती डॉट बॉल कोई रन नहीं मिलेगा वहाँ पर हवा में खेला है बड़िया प्लानिंग और एक्जेक्यूशन का प्रदर्शन यहां गेन बास का समभल कर खेल रहे हैं यहां बल्ले बास एक अच्छा निर्मै रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह एक छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसलिए इतनी दूर गई यह गेन आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता हवा में खेलते हुए और कैच बहुत ही अच्छी फिल्डिंग कप्तान और गेनबास की प्लानिंग यहां काम आ गई बल्लेबास फसे सीधा उनके जाल में अच्छी शॉट लेकिन कोई रन नहीं बुरी गेन बल्लेबास ने हम पूरा फाइदा उठाया और यह चार रन बैतरीन गिन बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खिलना होगा बल्लेबास को आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता थोड़ो और कमाना चाहते हैं मैंने अभी अभी ऑप्टा एफेक्स के जरीए वित्तिय मार्केट से कमाना शुरू किया है उनके पास सच में फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बलेबास को एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए संभल कर खेल रहे हैं यहां बलेबास एक अच्छा निर्में बैतरीन गिन बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खेलना होगा बलेबास को एक रन तेजी से फूरा किया आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता यही खासियत है इन दोनों बलेबासों की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बलेबास को अच्छी टाइमिंग लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ताँ इवत्तु सिक्सपोर ना सुरी मढ़ा हरस बढ़ते ने यह यहन्या यरु आर खी बंदिल वला यारू बर उद्स Solomon या कंद्रे यहल्लारू प्लेशिप रम्मी या सूपरतेट्टी रम्मी लिग ना या प्लेशिफ रम्मी ना सूपर्थर्टी रम्मी लिग नली निमा मौदलने या ऐवत रुपाई डेपाउसित मेले नूरु रुपाई या गेमकैश दी गुत्ते मत्ते 100 परसेंट एक्स्टा गेमकैश निमा मुंधी ना इपत्तों मत्त डेपाउसित ना मेले पड़े हरे एक बहतरीन मैच की शुरुवात स्टेडियम्स जल उठी है फ्लाट लाइट्स में और क्रिकेट के लिए पर्फेक्ट कंडिशन्स बहतरीन शॉट बॉल गाप में और ये सिमारेका पार खराब गेन बाजी का प्रदर्शन लाइन और लेंग्थ बिलकुल काबू में नहीं यहां बॉलर के बल्ला गुमाया जरूर यहां पे लेकिन कोई संपर्क नहीं कर पाए गेन के साथ उठा के खेल दिया और कैच बहुत ही अच्छी फिल्डिंग बढ़िया प्लानिंग और एक्जेक्यूशन का प्रदर्शन यहां गेन बाज का बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बुरी गेन बल्लेबाज में यहां पूरा फायदा उठाया और यह चार रन अच्छे एरियाज में बॉलिंग करने की जरूरत है बॉलर का रिदम आज बिल्कुल नजर नहीं आ रहा फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब अंदर आती हुई गेंद खुपसूरत इन्स्विंगर खुपसूरत टाइमिंग कोई फिल्डर मौजुद नहीं वहां बाउंडरी पर और चार रन मिलेंगे अच्छे बल्लेबाजी का प्रदर्शन चार रन बटोरने में फिर से काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए अंपायर का इशारा थर्ड अंपायर की तरफ अच्छी शॉट लेकिन कोई रन नहीं एक रन तेजी से फुरा किया लो भाईया गेंदाई और गई बल्ला बस हवे में ही गुमता रह गया यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की टीवी अंपायर को बुलाया गया है अच्छी टाइमिंग लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ बहुत ही कीमती डॉट बॉल जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब इठा के खेल दिया है गेंध हवा में और एक शांदार छक्का बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बहुत ही अच्छी गेंध बाजी यहाँ बल्ले बाज बिल्कुल भी कनेक नहीं कर पाए इस गेंध को फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब देखकर समल कर खेलना होगा अगर यह बाहरी किनारा ले लेता तो बहुत महेंगा पड़ जाता यह शॉट पेस में वेरियेशन और बिल्कुल नहीं समझ पाए यहाँ पे बल्ले बाज स्विंग और यह मिस कॉंसेंट्रेशन की बहुत जादा ज़रूरत यहाँ एक और रन अपने खाते में जोडते हुए गेंध और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं एक रन तेजी से फुरा किया वाओ तेजी से फुरा किया तेजी सब्सक्राइब ताइम और प्रेस्मेंट का बहतरीन प्रदर्शन बाल बाउंटरी के तरफ चार रन बोल्ड नजर हटी और गिल्ली उड़ी केन को पढ़ने में गल्ती कर गए बल्ले बाज और अपनी गिल्ली उड़ा बैठे यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की हवा में खेला है और सीधा फिल्डर के हाथ में बहुत ही अच्छी फिल्ड प्लेस्मेंट यहां कफ्तान के द्वारा जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब देश तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का पुरी ताकत से मारा है वहां बॉल बांडल रोप्स की तरफ जाते हुए चार रन एक और रन अपने खाते में जोटे हुए बहुत ही कीमती डॉट बॉल एक रन तेजी से फुरा किया थर्ड अंपायर को बुलाया गया है देखना होगा के उनका डिसिजिन क्या होगा थर्ड अंपायर का फैसला आउट बल्लेबाज को वापस जाना होगा यही खासियत है इन दोनों बल्लेबाजों की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते जादा सिंगल लेने में काम्याब विस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह चक्का बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कंप्लीट बेतरीन शॉर्ट सेलेक्शन बॉल को गैप में डाला है और चार रन मिलेंगे वहाँ फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब बल्लेबास का तेज तरार शॉर्ट गेन सीमा रिखा के तरफ जाती हुई चार रन एक और रन अपने खाते में जोडते हुए एक रन तेजी से फुरा किया पूप्सूरट शॉट गेंद स्टैंज की तरफ और ये एक लाजवाब छक्का भूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्लेबास यही खासियत है इन दोनों बल्लेबासों की भूमती हुई गेंद और पढ़ने में पूरी तरह चुके बल्लेबास इठा के खेल दिया है गेंद हवा में और एक शांदार चक्का हवा में खेलते हुए और पकड़ लिया फील्डर ने यही तो रणनी थी थी गेंद बास की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बहुत ही कीमती डॉट बॉल बल्ला गुमाया जरूर यहां पे लेकिन कोई संपर्क नहीं कर पाए गेंद के साथ बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बैतरीन शॉट बॉल गैप में और यह सिमारे का पार इस बल्लेबास के खिलाफ आप यहां गेंद बाजी नहीं कर सकते यह आपको चौके मारते रहेंगे फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब उंग्लियों का जादू और बल्लेबास के बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ी यह गेंद कोई रन नहीं मिलेगा वहाँ पर बुरी गेंद बल्लेबास ने यहां पूरा फाइदा उठाया और यह चार रन गलत लाइन और लेंग्ट और नतीजा वही बॉल सीमा रेखा पार प्रेशर में लग रहे हैं बोलर आज इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसलिए इतनी दूर गई यह गेंद एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए लो भाईया गेंदाई और गई बल्ला बस हवे में ही गुमता रह गया एक रन तेजी से पूरा किया यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए बहुत ही अच्छी गेंद बाजी यहाँ बल्ले बाज बिल्कुल भी कनेक नहीं कर पाए इस गेंद को एक रन तेजी से फूरा किया यही खासियत है इन दोनो बल्ले बाजों की देखकर सम्हल कर खेलना होगा अगर यह बाजाँ है अच्छी पाहरी किनारा ले लेता तो बहुत महेंगा पड़ जाता यह शॉट जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब उंगलियों का जादू और बल्ले बास के बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ी यह गेंद उठा के खेल दिया और बल्ले बास की उम्मीद को चकना चूर करते हुए सीधे फिल्डर के हाथ बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट हवा में खेला है कप्तान और गेंद बास की प्लानिंग यहां काम आ गई बल्ले बास फसे सीधा उनके जाल में पेस में वेरियेशन और बिलकुल नहीं समझ पाए यहां पे बल्ले बास फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोडते हुए अंदर आती हुई गेंद अंपाएर का इशारा थर्ड अंपाएर की तरफ बैतरीन गेंद बाजी हो रही है इस छोर से समल कर खेलना होगा बल्ले बास को टेस तरार शॉट गेंद सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक शक्का विसक लेने की कोशिश गेंद हवा में और ये एक शक्का ये तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बास बिल्कुल नहीं चुके एक रन तेजी से फूरा किया ये ही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की गेंद की फिर्की को बिल्कुल नहीं समझ पाए वहां पूरी तरफ चुके कनेक करने में दिशाहीन बल्ले बाजी जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब टीवी अंपायर को बुलाया गया है अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बल्ले बास को थर्ड अंपायर को बुलाया गया है देखना होगा कि उनका डिसिजिन क्या होगा थर्ड अंपायर का निरने नॉट आउट हवा में खेलते हुए और गेन फील्डर के हाथ में और दर्शक जूम उठे जैसी उम्मीद थी एक बहुत ही अच्छा मैच देखने मिला है हमें आज अफसोस की बात है